हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज मैं आपको वक्री गुरु के बारे में बताऊंगा। यदि आपकी कुंडली में वक्री गुरु है तो वह कब विवाह का योग बनाएगा, वो स्थिति आज आप इस वीडियो के माध्यम से समझ पाएंगे। गुरु की दो अवस्थाएं होती है, एक ऐसी स्थिति जिसमें मार्गी होता है, दूसरी स्थिति वक्री गुरु। आजकल तो कंप्यूटराइज जन्म पत्रियाँ बनती है, उसमें जन्म पत्रिका जो होती है लग्न कुंडली, उसमें भी गुरु के आगे वह शब्द लिखा हुआ होता है। उसका सीधा अर्थ होता है आपका गुरु जो है, आपकी कुंडली में गुरु वक्री अवस्था में है। ग्रहों की दो अवस्थाएं होती है, एक तो आगे चलता है उसे मार्गी कहते हैं, एक उल्टा चलता है उसे वक्री कहते हैं। हालांकि इसके बारे में मैं पूर्व में जानकारी दे चुका हूँ कि गुरु या कोई अन्य प्लेनेट जैसे मंगल है, बुध है, शुक्र है, शनि है, वे उल्टे चलते हुए प्रतीत होते हैं, हालांकि उल्टे नहीं चलते हैं, चलते हुए सीधे ही हैं, लेकिन हमें उल्टे चलते प्रतीत होते हैं। तो गुरु यदि आपकी कुंडली में वक्री है तो उसकी कौन सी ऐसी स्थिति है जिससे आप यह अनुमान लगा सकते हैं कि अब आपका विवाह हो जाएगा। तो इस वक्री गुरु की स्थिति आपको अपनी लग्न कुंडली में देखनी होगी। तो आप सबसे पहले तो अपनी कुंडली खोलें, लग्न कुंडली, और आप अपनी कुंडली में यह देखें कि गुरु किस राशि पर लिखा हुआ है। जैसे एक मेष राशि, दो वृषभ राशि, तीन मिथुन राशि, चार कर्क राशि। तो आप यहाँ पर इस चार्ट में देखेंगे, यहाँ पर एक चार्ट है, इसमें नीचे तो लग्न कुंडली बनी हुई है और ऊपर आपको देखना है राशियाँ, राशियों के कौन-कौन से अंक होते हैं। तो आपकी कुंडली में बारह अंक अलग-अलग भावों में लिखे हुए हैं, हर भाव में कोई न कोई अंक लिखा हुआ होगा और किसी एक अंक पर किसी भी भाव में आपकी कुंडली में गुरु हो सकता है। किसी भी भाव में गुरु बैठा हो उसको देखें, वहाँ पर क्या अंक लिखा हुआ है। तो गणित के अंक पर दृष्टि डालनी है। एक लिखा है, दो लिखा है, तीन लिखा है, एक से बारह के बीच में क्या अंक लिखा हुआ है जहाँ पर गुरु आपकी कुंडली में बैठा हुआ है वक्री अवस्था में। तो आपको सूत्र समझना है, उससे ठीक पहले वाली राशि कौन सी है। गुरु जहाँ पर आपकी कुंडली में बैठा हुआ है उससे ठीक पहले वाला अंक कौन सा है। मान लीजिए गुरु तीन नंबर अंक पर बैठा हुआ है तो आपको दो नंबर अंक किसी पेज पर उतार लेना है। सूत्र समझिए। मान लीजिए आपकी कुंडली में चार नंबर कर्क राशि पर गुरु बैठा हुआ है वक्री अवस्था में, तो आपको तीन नंबर अंक आपकी कुंडली में मानकर चलना होगा कि वहाँ पर गुरु अपने रिजल्ट विशेष देगा। तो आप पेज पर तीन नंबर अंक लिख लें। तो जहाँ पर आपकी कुंडली में गुरु बैठा हुआ है उससे पूर्व वाली राशि जो है, उससे पहले वाला जो अंक है, उसको आप एक पेज पर उतार लें। उससे आपको पता लग जाएगा कौन सी राशि है। अब आप दूसरा चार्ट देखें, यहाँ पर त्रिकोण वाला चार्ट। इस चार्ट को मैं पूर्व में भी बता चुका हूँ और इसके बारे में अन्य जानकारियाँ भी दे चुका हूँ। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो अवश्य देखें। जो पहली बार, क्योंकि बहुत से लोग पहली बार इस चैनल को देख रहे हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं, तो यहाँ पर नीचे लाल बटन है सब्सक्राइब का, उसे अवश्य दबाएं और इस चैनल के सदस्य बनें, ताकि आने वाले समय में जितनी भी जानकारियाँ इस चैनल के माध्यम से दी जाएगी आप तक समय पर पहुँच पाएगी। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो आज हम चर्चा करेंगे त्रिकोण राशियों की। यहाँ पर आप देखेंगे त्रिकोण राशियाँ, चार सेट बना रखे हैं मैंने। मेष, सिंह, धनु, वृषभ, कन्या, मकर, मिथुन, तुला, कुंभ, कर्क, वृश्चिक, मीन, ये चार मैंने जोड़े बना रखे हैं। तो इन तीन तीन राशियों के जो चार जोड़े हैं ये त्रिकोण राशियां कहलाती हैं। त्रिकोण राशियां अर्थात पांचवी राशि, मेष राशि से पांचवी राशि कौन सी है? सिंह। सिंह से पांचवी राशि धनु। इनको आप उतार लेवें, सीधी सटीक बात। तो मान लीजिए आपका अंक भी इनमें से किसी एक अंक पर होगा, चाहे वृषभ, कन्या, मकर में हो, चाहे मिथुन, तुला, कुंभ में हो, चाहे मेष, सिंह, धनु में हो, चाहे कर्क, वृश्चिक, मीन, इन तीन राशियों में हो, तो उसी लाइन पर आपको नज़र डालनी होगी। और गोचर में गुरु, आप यहाँ पर इस वीडियो में अंत में मैं एक चार्ट आपको बताऊंगा, उसमें मैं 2020 से लेकर 2027 तक की सारी स्थितियां आपको बता दूंगा, गुरु कब कब किस किस अंक पर किस राशि पर आएगा। तो यहाँ पर जो अंक लिखे हैं उससे आपको राशियाँ समझनी है त्रिकोण से। और अंत में, इसी वीडियो के अंत में उस चार्ट को अवश्य देखें, उससे आपको पता लग जाएगा कि गुरु गोचर में कब कब किन किन राशियों पर प्रवेश करेगा। ऐसा वीडियो आपने पूर्व में कभी नहीं देखा होगा। और जो गुरु की मैं जानकारी दे रहा हूँ गोचर वाली स्थिति, यह 2027 तक की है। तो 2027 तक के आपके पास पंचांग भी नहीं होंगे, तो उनमें से सारी जानकारियाँ इकट्ठी करके इस वीडियो में मैंने डाल दी है, आप उसे अवश्य देखें। तो आपकी कुंडली में गुरु जिस राशि पर बैठा हुआ है वक्री अवस्था में, उससे पूर्व वाली राशि पर जब गोचर में गुरु आएगा तो विवाह के योग अवश्य बनेंगे। या उससे त्रिकोण राशि, जैसे मान ली, मान लीजिए आपकी कुंडली में गुरु मिथुन राशि पर है, उससे पूर्व वाली राशि वृषभ है, तो वृषभ कन्या मकर पर जब भी गुरु आएगा गोचर का, गोचर गुरु अर्थात वर्तमान में आकाश में गोचर स्थिति, गुरु की वास्तविक स्थिति अभी क्या है, उसे गोचर गुरु कहते हैं। तो आज आपने समझा कि आपकी कुंडली में जो गुरु है जिस राशि पर है और वक्री स्थिति में है, तो उससे पूर्व वाली राशि आप नोट कर लीजिए और उस राशि पर भी जब गुरु आ जाएगा तो विवाह का योग बन जाएगा। गोचर का गुरु जब भी उस राशि पर आएगा या उससे त्रिकोण राशि पर आएगा, विवाह का योग निश्चित तौर से बनेगा। अब एक उदाहरण से और समझ लीजिए। मान लीजिए आपकी कुंडली में 10 नंबर मकर राशि पर गुरु बैठा हुआ नीच अवस्था में, लेकिन आपको एक पेपर पर धनु राशि उतारनी है क्योंकि उससे पूर्व वाली राशि आपको लिखनी है। धनु, सिंह और मेष, ऐसी स्थिति में त्रिकोण राशियां कौन सी बनेगी? मेष, सिंह, धनु। इन राशियों पर गोचर में गुरु जब भी आएगा विवाह का योग बन जाएगा। इस दूसरे चार्ट को आप अच्छी तरह से समझ लें। एक उदाहरण और समझ लीजिए। मान लीजिए आपकी कुंडली में गुरु 6 नंबर अंक पर लिखा हुआ है वक्री, तो ऐसी स्थिति में आपको वहां पर 5 का अंक लिखना है। सिंह राशि, यहाँ अंक का सीधा अर्थ है राशि से, और आप पूर्व में इसी वीडियो में आप देख पाएंगे चार्ट, जो सबसे पहले चार्ट बताया था उसमें मैंने सारे अंक और उनकी राशियां बताई थी कि किस अंक से कौन सी राशि समझेंगे। तो मान लीजिए आपकी कुंडली में कन्या राशि 6 नंबर अंक पर गुरु वक्री अवस्था में है, तो आपको सिंह राशि समझनी होगी और मेष, सिंह, धनु ये तीनों त्रिकोण राशियां हैं। जब भी गोचर में गुरु इन राशियों पर आएगा आपके विवाह के योग निश्चित तौर से बनेंगे। आपके पास रिश्ते आएंगे, लेकिन उस समय यदि आपने ध्यान नहीं दिया तो वे योग टल जाएंगे। टलने के भी बहुत से कारण होते हैं। आपकी कुंडली में सप्तम भाव की स्थिति क्या है, कहीं वहाँ पर शनि तो नहीं, कुंडली में पंचम भाव में शनि तो नहीं, शनि की सप्तम भाव पर दृष्टि है, ऐसी स्थिति में भी विवाह में देरी होती है। तो ये सारी स्थितियां समझनी पड़ती। कोई पाप ग्रह सप्तम भाव में बैठा हुआ है, सप्तम भाव का स्वामी बुरी स्थिति में है, तो वहाँ पर भी समस्याएं होती है।
लेकिन जब भी आपकी कुंडली में जो वक्री गुरु है जिस राशि पर, उससे पूर्व वाली राशि पर या उस राशि से बनने वाली त्रिकोण राशियां, उन पर जब भी गुरु आएगा विवाह का योग बनेगा। एक उदाहरण और समझ लें, मान लीजिए आपकी कुंडली में गुरु मीन राशि पर है, बारह नंबर मीन राशि पर, तो ठीक उससे पूर्व वाली राशि कौन सी हुई? कुंभ। तो फिर कुंभ से त्रिकोण राशियां कौन कौन सी बनेगी? मिथुन, तुला और कुंभ। तो जब भी गुरु मिथुन, तुला, कुंभ पर आएगा आपकी कुंडली में विवाह का योग उस समय अवश्य बनेगा। तो वक्री गुरु में ये सारी बातें देखनी पड़ती है। और अब विशेष स्थिति समझें कि यदि गुरु 10 डिग्री के नीचे है और चलित कुंडली में भी पीछे वाली राशि पर दर्शा रखा है तो उस स्थिति को भी अवश्य समझें। बहुत सी बार हम चलित कुंडली पर नज़र नहीं डालते हैं, तो चलित कुंडली भी अवश्य देखें। चलित चलित जो कुंडली है उसमें गुरु यदि आगे पीछे राशि पर है तो वहाँ पर भी योग में अंतर आ जाता है। विवाह का योग बनना कब है, बनता कब है, तो इस स्थिति को भी समझना पड़ेगा। चलित कुंडली भी हमेशा उपयोगी सिद्ध होती है। और बाकी तो मैं आपको नवमांश कुंडली और सारी स्थितियां बता ही चुका हूं। तो अब आप उस चार्ट को भी देख लें कि जिस चार्ट के अनुसार आप यह समझ सकते हैं कि आने वाले सात सालों में कब कब आपकी कुंडली में गोचर का गुरु भ्रमण करेगा। तो आपकी कुंडली में गुरु जिस राशि पर बैठा हुआ है उससे पूर्व वाली राशि पर या उससे त्रिकोण राशियों पर जब भी गोचर का गुरु आएगा विवाह का योग निश्चित तौर से बनेगा, यदि आपका गुरु वक्री है। और यदि वक्री नहीं है और जिस किसी राशि पर जन्म के समय का गुरु बैठा हुआ है तो उस राशि या उससे त्रिकोण राशि पर गोचर का गुरु जब भी आएगा विवाह का योग बनाएगा। आप यहाँ पर इस चार्ट में देखेंगे कि सारी राशियाँ लिखी हुई है और उसके आगे राशियों के अंक लिखे हुए हैं। उन उन राशियों पर उन उन वर्षों में जो तारीखें मैंने लिखी है उनमें यदि आप थोड़ा सा भी प्रयास करेंगे तो आपका काम हो जाएगा, और वैसे भी प्रयास नहीं करेंगे तब भी रिश्ते आएंगे। तो इस चार्ट को आप अवश्य नोट कर लेवें या इसका फोटो खींच लेवें, क्योंकि यह चार्ट बहुत ही दुर्लभ है, आपको नहीं मिलेगा और आपको हर साल के पंचांग में इन तारीखों को टटोलना पड़ेगा, तभी जाकर आपके पास ये सारी स्थितियां आएगी। तो यह वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो इसे शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।